सब्सक्राइब करिए एस व्लॉक्स चैनल को और वैल आइकन को दबाईए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के नमस्कार दोस्तों एस वीडियो में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्तों अपना कारवजार को एकस्प्लोर करना है इस वीडियो में हम एक बार फिर कुछ एस वीडियो को एकस्प्लोर करेंगे यह खड़ी है इनोवा इसकॉर्पियो जाइलो जाइलो की काफी डिमांड की तो सबसे पहले हम भाईया को बुला लेते हैं भाईया वेलकम टू एस लॉक्स शान मुहमद जी का आप स्वागत करी है और सान मुहमद जी से हम थोड़ी यहां डिटेल लेंगे तो भाया पहले गाड़ी यह खड़ी है स्कॉर्पियो इसका मॉडल बता दीजे कौन सा है कितना चली है और सब्सक्राइब था इस सामने खड़ी है इसकॉर्पियो वीलेक्स है उस समय की टॉप मॉडल यह टॉप मॉडल है ठीक है तो इसमें क्या-क फीचर लोरेट गाड़ी है और उस समय का टॉप मॉडल है वी वी लेक्स घो अंदर के वह एक्वेट रखी तो गाड़ी से वह वी होने वाली है गाड़ी पूरी फीचर लोड़ेट है एयर बैग भी मिलेंगे और अंदर से आप देखिजिए गाड़ी कैसी है साब सुतरी सब्सक्राइब देख लिए अच्छे सीट कवर लगे हुए है गाड़ी अंदर से लेकर बाहर तक काफी चॉप नॉच चंडिशन में और इस गाड़ी में वह यह कितना चली है यह ज़िए नभी हजार क्या नभी हजार चली है तो नभी हजार इसके लिए तो वैसे कुछ रहे सब्सक्राइब तो लखनव नंबर है 2009 मॉडल नभी हजार से लिए फस्ट ओनर गाड़ी है और यह प्राइस क्या कोड़ कर रहा है चाल लाग में भी कम कर देंगे चाल लाग में भी कम हो जाएगी इसके लिए आप जा सकते हैं आप चलते हैं नेक्स्ट गाड़ी मेरे अब सेलिंग गाड़ी है लकनाव नंबर है इसकी पूरी डीटेल देदी जाए जीफोर है जीफोर सेकेंड टॉप वेरियंट है गाड़ी काफी अच्छी कंडिशन में अच्छी आप देख सकते हैं आगे से पीछे तक साथ सुतरी कंडिशन में गाड़ी है और आप देख स सब कराने की जरूत नहीं तो आगे पीछे कैटन सीट है उसके बाद था ड्रो में आपको तीन लोगी बैठने की जगह मिलेगी और इसमें रूफ एसी मिल जाएगी गाड़ी काफी अच्छी कंडिशन में है और वही है इसकी प्राइस क्या कोड़ करना है शे लाक रुपे ह तो अब हम गाड़ी कौन सी देखने वाले हैं जाइलो की काफी डिवांड ती महिंद्रा की ये भी काफी अच्छी गाड़ी है और इसमें बिया कौन सा वेरियंट है अब बाड़ी बेस मोडल के इसाफ से नहीं होगा तो गाड़ी फैमिली के लिए अगर यूज करना चाहे रहे हैं या आप कहीं शादियादी में गाहों से रिलेट करते हैं अगर शादिन चलाना चाहते तो काफी बढ़िया इंजन है इसमें कौन सा इंजन मिल जाता भी यह कि यह महाँ करने स्कॉर्प्यों के इंजन मिल जाएगा तो गाड़ी डेफिनल्टली काफी अच्छी होने वाली है और अंदर से देख लिए बेस मोडल इसमें एसी मिल जाएगी बस पावर विंडो आपको नहीं मिलेगा फिर भी गाड़ी काफी अच्छी है सेवन सीटर ग यानि जैसे ओनर ने कि थी वैसी गाड़ी है कुछ काम नहीं हो रखा है और यह कौन सा कितना चली थी यह चली है बातर क्या सब्सक्राइब यह चली है इसका प्राइब पांच लाग पर पांच लाग यह नया कित्ते में आती थी यह उस्टायम आती थी करिद वह साड़े नो दस क्यास पर तो लगबाग आधे रेट में है जाईलो इसके लिए जा सकते हैं काफी अच्छी गाड़ी है और अब हम चलते हैं दिमांडेट बोलेरो गाड़ी देख लिए कंडिशन काफी अच्छी है और यह यूपी तालिस पांकी यानि यहीं की है और गाड़ी यानि अच्छी कम चली हुई गाड़ी हो सकती है यह यह इसकी क्या प्रोफाइल है वह बताजिए डिटेल देजिए यह वाई साब यह फ यह इसके अंदर साधी बिल्कुल है ना यह जाएगा इसमें और ना यह पावर इस्टेरिंग आएगा ठीक मनदब बेस मॉडल है उस इस आप से गाड़ी काफी अच्छी कंडिशन में है कोई काम तो नहीं हो अभी काम ने पोई ओरिजिनल पेंड की गाली है इतना चली है काड़ी काफी अच्छी है फस्ट टोनर है सत्तर अजार किलोमेटर चली हुई दोजार तेरा मॉडल है और काफी अच्छी कंडिशन है अब प्राइस क्या करना है इसके चार लात होता है उसमें भी कुछ कम कर देंगा चले कम हो जाएगा आपका सम्मान जरूर रखेंगे औ तो यह था अपना कारबजार बारा बंकी का सुवी का कलेक्शन जिसमें हमने आपको दिखाया स्कॉर्पियो इनुवा जाईलो और बोलेरो और अब भाईया फाइनस के लिए भी थोड़ा बताती है फाइनस के परकरिया यह है किसी भी जिले से हैं उसमें पेपर लगेंगे आपको यहां से बढ़िया फुल कंडिशन रहाना आपको यह था अपना कारबजार का वीडियो कैसा लगा पॉमेंट सेक्षन दोता ही वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्स्राइब करिए इस्टाग्राम के भी मुझे फॉलो कर लिए क्योंकि लेटेस्ट वीडियो में आपडेट आपको वहीं देता हूँ और तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए धन्यवाद